मैं सबसे पहले होतो हूँ इस सभागराह में उपस्तित एंडिये घटक दलों के सभी नेतागान नव निर्वाचीत सभी साउसद्गान और हमारे राज सभागे भी साउसद्गान आप सबका रदे से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ मरी ने खुशी की बात है कि इतने बड़े समू को आज मुझे यहां स्वागत करने का आउसर मिला है जो साथ ही विजयी होकर के आए हैं बेश सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं लेकिन जिन लाखो करता हूँ ने दिन रात परिश्रम किया है नवनों ने दिन देखा न रात देखी और इतनी भैंकर गर्मी में हर दल के कारकरता ने जो पुरुशार्थ किया है परिश्रम किया है मैं आज सम्विधान सदन के इस सेंटर होल से सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ साथि मेरा बहुत सवभाग्य है के इंडिये के नेता के रूप में आप सब साथियों ने सर्वसम्मत्य से चून करके मुझे एक नया दाईत्व दिया है और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ गर्ति के जीवन में एक मैं जवाबदारी का ऐसास करता हूँ जब 2019 में इस सदर में मैं बोल रहा था आप सब ने मुझे नेता के रूप में चुना था और तम मैंने एक बात पर बल दिया था विश्वास आज जब आप मुझे फिर से एक बार ये दाईत्व देते हैं इसका मतलब है कि हम दोनों के बीश हम अपस में विश्वास का सेत्व इतनों मजबूत है ये अतूट रिस्टा विश्वास की मजबूत धरातल पर है और ये सबसे बड़ी पूजी होता है और इसलिए जो पल मेरे लिए भाव करने वाले भी है और आप सब के प्रतिज़ कितना धन्यवाद करूँ उतना कम है साथियों बहुत कम लोग इन बातों की चर्टा करते हैं साथ उनको शूप नहीं करता होगा लेकिन हिंदुस्तान के इतने महान लोक्तंत्र की ताकत देखिए कि एंडिये आदेश में 22 राज्यों में लोगों ने उनको सरकार बना करके सेवा करने का मौका थी हमारा ये एलाइंस सच्चे अर्थ में भारत की असली जो स्पिरिट है जो भारत का आत्मा है भारत की जड़ों में जो रचा बसा है उसका एक अर्थ में प्रतिवीम है और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि थोड़ी नजर करे हमारे देश में बस ऐसे राज्यों जहां हमारे आदिवासी बंधों की संख्या प्रभावी रुप से है निरनायक रुप से है जहां इस आबादी आदिवासी की जदा है ऐसे दस राज्यों में से साथ राज्यों में एंडिये सेवा कर रहा है साथ्यों हम सर्वपंत संभाव के हमारे संविधान को समर्पित है और देश में चाहे हमारा गोवा हो यह हमारा नौर्थ इस्ठ हो जहां बहुत बड़ी मात्रा में हमारे इसाई भाई बन लेते हैं आज हम उन राज्यों में भी एंडिये के रूप में सेवा का आउसर हमें मिला साथियों प्री पोल एलाइंस हिंदुस्तान के राजनीती के इतिहास में और हिंदुस्तान की राजनीती में गडवंदन के इतिहास में प्री पोल एलाइंस इतना सफल कभी भी नहीं हुआ है जीतना की एंडिये हुआ और ये गडवंदन का बीजय है हमने बहुमत हासिल किया है और मैं कई बार कह चुका हूँ शब्दा अलग होंगे लेकिन मेरे भाव उसमें एक सातत्य है सरकार चलाने के लिए बहुमत आवशक है लोकतंत्र का वही एक सिध्धान्द है लेकिन देश चलाने के लिए सर्वमत बहुत जरूरी होता है और मैं आज देश वासियों को यहां से विश्वाद दिलाना चाहता हूँ कि आपने जिस प्रकार के हमें बहुमत दे करके सरकार चलाने का सवभाग्य दिया है यह हम सब का अदाईत्व हैं कि हम सर्वमत का निरंतर प्यास करेंगे और देश को आगे ले जाने के लिए हम कोई कोर कसर नहीं छोडेंगे साथियों एंडिये को करीब करी तीन दसक हो चुके हैं यहना आजहादी के 75 साल में तीन दसक एंडिये यह सामान्य घटना नहीं है विवितता से भरे हुए अपनी लोकतांत्रिक और सामाजी ग्रचना के बीच हुए यह तीन दसक की आत्रा एक भहुत बड़ी मजमूती का संदेश देती है और मैं आज बड़े गर्व के साथ कहता हूँ कि कसी एक समय वो था कि संगठन के कारकरता के रूप में इस एलाइंस का हिस्सा था दवस्ताओं से जुड़ा रहता था और आज सदन में बैट करके आपके साथ काम करते करते मेरा भी नाता इसे तीस साल का रहा है और मैं कह सकता हूँ हकीकोंतों के तत्थों के अधार के कह सकता हूँ यह सबसे सफल एलाइंस है हम गर्व से कहत रखने हैं कि पांच साल का टर्म होता है इस एलाइंस ने तीस साल में से पांच पांच साल के तीन टर्म सफलता पुर्वक पार किये हैं और एलाइंस चोथे टर्म में एंटर कर रहा है साथियों इस बात को जो राज़िती के विशेशग्य है अगर मुक्तमन से मुक्तमन शब्द बहुत महत्पका है बेश सोचेंगे तो पाएंगे कि NDA कि सक्ता प्राप्त करने का या सरकार चलाने का कुछ दलों का जमावड़ा नहीं है ये राश्ट प्रथम की मूल भावना से नेशन फर्थ के प्रथिक कमिटेड वैसा ये समूँ है और तीस साल का लंबा कालखन शुरू में साइदे एसेंबल हुआ होगा लेकिन आज मैं कह सकता हूँ कि भारत के राजनितिक व्यवस्था में एक और्गेनिक अलाइंस है और ये मुल्यर श्रदेय अटल्य वहरी वाजपाई श्री प्रकास सिंग्जी बादल श्री बारता भाकरे श्री जॉर्ज फनाडी श्री श्रद्यादव अंगिनत नाम में कह सकता हूँ बारता भाकरे